अससलाम उलेकुम प्यारे बच्चो कैसे हैं आप आज जो हम वीडियो देखेंगे वो है HCF using long division method हमें find out करना है numbers का HCF और long division method के through हम कैसे find out कर सकते हैं यह हमारे लिए है grade 5 का ठीक है अच्छा आप हमने पहली वीडियो में देखा था कि prime factorization के through HCF हम कैसे निकालते हैं आपको प हमें ऐसा number find out करना है जिसके table में यह तीनों number आते हों ठीक है अच्छा method different होते है HCF मालूम करने के आपने पहले भी देखा होगा vand diagram भी होती है different चीजे होती है लेकिन जब numbers आपके पास 3 है तो उसके लिए different हम solutions use करते हैं जैसे के पहली वीडियो में हमने use किया long sorry prime factorization method और इस वीडियो में हम देखेंगे long division method ठीक है यह class 5 में बच्चे usually पहली दफा पढ़ते हैं आप division से समझ गये होंगे कि हमें कौन सा process करना है solution यहां पे करना है division का हमें operation यहां पे करना है ठीक है तो लेकिन division में आपको यह भी पता है कि जब हम division का sum बनाते हैं तो division के sum में तो हम लेंगे ascending order में number ठीक हम ascending order में भी सकते हैं descending में बहुते हैं ascending मतलब सबसे चोटा और इससे बड़ा और descending मतलब सबसे बड़ा और यानि कि इस वत मैं ले रहे हो अपनी वर्जी से ascending order ascending order में मेरे पास यह दो नंबर जाते हैं सबसे छोटा जो मैं आखिर में मतलब सॉरी इसके बाहर रखूंगी यह दिवाइजर है और 56 जो के डिवाइड होगा ठीक है अब 26 के टेबल में 26 को जब मैं टू टाइम्स पढ़ूंगी तो आएगा मेरे पास 52 ठीक है यह 52 आंसर आएगा 26 2052 ठीक है अब मैं मैं इसको करूंगी माइनस 6 में से 2 जब माइनस होंगे तो आएगा मेरे पास आंसर 4 और 5 में से 5 माइनस 0 अच्छा आंसर यहां पे जब तक मेरे पास रिमेंडर में 0 नहीं आ जाता तब तक मैं इसको डिवाइड करती रहोंगी लेकिन अब यह जो रिमेंडर है यह करेगा और यह काम अब उस वक्त तक करते रहेंगे जब तक हमाई पास रिमेंडर जीरो नहीं आ जाता ठीक है अब आप देखें कि 4 के टेबल में 26 आता है या नहीं आ सकता मेरे खाल में तो नहीं आता क्योंकि 4 6 जार होता है 24 जब हम इन दोनों को डिवाइड कर देंगे मै आप यह जो रिमेंडर था यह अब डिवाइजर हो गया और जो यह डिवाइजर था यह अंदर आ गया ठीक है अब होगा टू टूसर फोर ठीक है यह एक्कुरेटली में डिवाइड हो गया है अच्छा अच्छा आप च्छहमाए पास नंबर बचा था एटी हम उसके लिए दुबारा से एक divide का sum बना रहे हैं ठीक है आपको पता है इटी बड़ा है तो वो अंदर रखा जाएगा वो dividend बन जाएगा लेकिन अब इसको divide कौन करेगा इस number को वो divide करेगा जो आखरी diviser था जिसमें आखरी बार इन दोनों को divide किया यानि कि 2 अब आपको पता है 2 के टेबल में हर वो number आता है जिसके आखर में 0, 2, 4, 6, 8 हो इसके आखर में 0 है तो आप समझ जाएगा यह पूरा पूरा जो है 2 से divide हो जाएगा 2, 4, 0, 8 और 2, 0, 0 जब हम minus करेंगे remainder है 0 इत मींज हमारा यह जो तीनों नंबर ने यह पूरे पूरे divide हो गए लेकिन किस नंबर से divide हो है कौन से नंबर है जिसने इन तीनों को divide किया है क्या answer हमारे पास 40 है क्या 40 के टेबल में 26 और 56 आ सकता है obviously नहीं आ सकता तो हमारे पास जो HCF है वो है 2 ठीक है हमारे पास HCF 2 है 2 एक ऐसा नंबर है जिसके टेबल में 26 भी आता है 56 भी आता है और 80 भी आता है आपने देखा HCF मालूम करना कितना आसान है ठीक है आप दोनों method यूज कर सकते हैं अगर आपके पास test है या कोई भी काम आपको करना है आप HCF जो है long division method के through भी use कर सकते हैं find out कर सकते हैं और prime factorization के through भी find out कर सकते हैं लेकिन एक चीज़ का खयाल रखें अगर आपके test में बाकाइदा लिखा हुआ है कि HCF using long division method तो आपको long division method ही करना है और अगर आपके पास test में आता है कि find HCF using prime factorization method तो फिर आपको अपना method prime factorization ही रखना होगा आपको method चूज करने में बहुत careful रहना है ठीक है दोनों की बहुत अच्छे तरीके से practice करें ताकि आपके test में जब दोनों में से कोई भी एक आया या दोनों आये तो आपको कोई भी problem ना हो HCF को find out करने में इंशाला नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जिसके अंधर हम सीखेंगे LCM LCM के भी हमारे पास दो method हैं इस वरत class 5 में तो इंशाला वो दोनों method हम सीखेंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिज